हाँ, एक सेकेंड, एक सेकेंड, एक सेकेंड, ये देखिए। सो, जब हम प्लेसेस इन न्यूज की बात करेंगे तो आप अपने साथ अपने घर में एटलीस्ट ये जो फिजिकल मैप है, ठीक है, फिजिकल मैप, ज्योग्राफिकल मैप आप दोनों ही ले आइए, ठीक है। फिजिकल मैप आपको बाउंड्रीज, इनफैक्ट जो भी ज्योग्राफी है, mountains, regions, lakes, rivers, straits, ये सब आपको देखने को मिल जाएगी। तो ये आप अपने घरों में जरूर रखिए, क्योंकि हम बात करेंगे अभी प्लेसेस इन न्यूज की। और ऐसे ही क्या आता है आपका इंडिया मैप और वर्ल्ड मैप प्रैक्टिस करने के लिए दुकान पे मिल जाएगा स्टेशनरी के, आप वो ले आइए और बैठिए। इस वीडियो को देखने की शर्त यही है कि आपके पास में घर में एटलीस्ट ये मैप होना चाहिए और हाथ में या फिर इंडिया का या वर्ल्ड का मैप होना चाहिए, ठीक है। ये है इस वीडियो को देखने की शर्त। तो ये है प्लेसेस इन न्यूज दोस्तों, 2022 का प्लेसेस इन न्यूज हम ये सीरीज शुरू किए हैं, जिसमें कि 2 से 3 वीडियोस में हम टॉप 50 या 75 न्यूज को हम कवर करेंगे जो पूरे 2022 में आ चुकी है। फिलहाल हमने एक लिस्ट बनाई है टॉप 50 प्लस, यानी कि 50 प्लस ऐसी न्यूज हैं जो कि हम कवर करेंगे। घबराइए मत, ये है पार्ट 1। इस सीरीज में 25 ऐसी न्यूज है जो प्लेसेस इन न्यूज 2022 में घटित हुई हैं। Important places in news only for you, ठीक है। सो शुरू से लेकर अंत तक इस वीडियो को जरूर देखिएगा। ये जरूरी नहीं कि सारी की सारी इंफॉर्मेशन आपके एग्जाम के लिए रेलेवेंट है, हाँ, लेकिन ये न्यूज में, ये मैप्स के जरिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि फलाने जगह का नाम लिया गया है तो वो जगह है कहां पे। Eastern Ghat, Western Ghat, South West Asia, North West Asia, South China Sea, Pacific, Black Sea, Mediterranean Sea, Strait of Hormuz, ऐसे बहुत सारी चीजें हैं जो यूपीएससी आपसे घूम फिरा के क्वेश्चन पूछता है। अच्छा, इस सीरीज में एक और बात है कि हमने किस तरीके से मैप्स से क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो मैंने डाल रखे हैं जो कि प्रीलिम्स में आ चुके हैं। तो ये रही आज की बात और हम शुरू करते हैं अपना प्लेसेस इन न्यूज। सो बने रहिएगा और अपने दोस्तों को जरूर शेयर करिएगा। कंपटीशन बाद में देखिएगा, पहले लोक सेवा करिएगा, ठीक है। शुरू किया जाए तो ये यूपीएससी प्रीलिम्स पे आधारित most important places in news of 2022 है, ठीक है। उससे पहले हम यहां पर आते हैं कि अगर आप UPSC adda के चैनल पर, अगर आप ias adda चैनल पे आप एसोसिएटेड हैं तो आप ऐप जरूर डाउनलोड कर लीजिए। अगर आप ऐप डाउनलोड करेंगे तो ऐसी इंपॉर्टेंट चीजें आपको जरूर देखने को मिलेगी, ठीक है। तो ऐप कहां पे अवेलेबल है? आईओएस में। ऐप कहां अवेलेबल है? एंड्रॉइड में, ठीक है। जिसकी रेटिंग कितनी है? 5 स्टार रेटिंग है 4.5 स्टार रेटिंग है और ये क्यूआर कोड है। इस क्यूआर कोड को आप आज ही स्कैन करिए और अपने मोबाइल फोन पर आपको वो सारी डिटेल्स आ जाएंगी। ठीक है, आई बात समझ में? चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। इनफैक्ट अगर आप सिविल सर्विसेज की तैयारी कर रहे हैं और चूंकि Prelims का पेपर की बात मैं कर रहा हूं और तैयारी आप कर ही रहे हैं सिविल सर्विसेज की, तो जो कोड मैं बता रहा हूं आपको, जय हिंद, जय H I N D, जय हिंद कोड यूज करेंगे तो इस बैच में आपका सिलेक्शन होगा और 2023-24 का जो बैच हम बना रहे हैं उसके लिए आपकी तैयारी, संपूर्ण तैयारी होगी, prelims, mains, interview including CSAT and answer evaluation, सब चीज। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है, आप पूरा पढ़ भी सकते हैं, आपके ऐप में वो सारी फैसिलिटी अवेलेबल है। हाँ, अगर आप कोर्स में एनरोल करेंगे तो जय हिंद नाम का ये जो कूपन कोड है उसको जरूर यूज करिएगा, क्योंकि इसी कोड पे मैक्सिमम डिस्काउंट अवेलेबल है, है ना। जय हिंद तो याद ही रहेगा आप लोगों को। चलिए हम शुरू करते हैं अपने प्लेसेस इन न्यूज के पहले न्यूज से। ठीक है, सो ये रही हमारी पहली news, Deepor Beel wildlife sanctuary. हालांकि इसको दीपोर, क्योंकि ये नॉर्थ ईस्ट में पड़ता है तो दीपोर नाम से जाना जाता है, दीपार कहीं पे जाना जाता है। क्यों है ये? गुवाहाटी में इसको देखा गया है। ये ब्रह्मपुत्रा रिवर के पास जो हमारा आसाम है, कमरूप डिस्ट्रिक्ट के अंदर ये आता है। ठीक है, अब क्या है सिस्टम इसका? Ministry of environment and forest climate change, इन्होंने नोटिफाई किया है दीपार भील वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को एक इको सेंसिटिव जोन। ठीक है, इसको मैं थोड़ा सा हाईलाइट कर देता हूं आपको। Alright, so eco sensitive zone Deepor Beel wildlife sanctuary को कहा गया है। तो इंपॉर्टेंट ये नहीं है कि इको क्यों आया है न्यूज में, इंपॉर्टेंट ये है कि है कहां पे ये दीपोर भील सेंचुरी है कहां पे। तो आप कहेंगे कि गुवाहाटी में है दीपोर बिल, कमरूप डिस्ट्रिक्ट के पास आता है, ये कमरूप डिस्ट्रिक्ट है। ठीक है, ये यहां से जा रही है दीपोर बिल। आप देख सकते हो animal movement disturb due to rail road corridor, ये वाला दीपोर बिल है। आखिर इंपॉर्टेंस क्या है इसकी? दीपोर बिल ये लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक है आसाम का, और ये आसाम का एकमात्र जगह है जो कि रामसर साइट्स में है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज बनती है, इसको हम 3 स्टार देंगे। ठीक है, being an important bird area, important bird area तो है ही, उसके अलावा ये पूरे राज्य का एक ही ऐसा रामसर साइट्स है जहां पर ये स्थित है। ठीक है, located south west Guwahati city. कभी भी अगर आपको प्रॉब्लम हो ना तो मैप उठा लीजिए, मैप में ऊपर नॉर्थ नीचे साउथ, ठीक है, इधर वेस्ट इधर ईस्ट, तो साउथ वेस्ट किधर होगा? साउथ वेस्ट होगा इस साइड, इस कोने में। ठीक है, समझ में आ गया? तो मैप से बहुत इजी से आप लोकेट कर सकते हो। ऑलराइट, चलिए अब आगे बढ़ते हैं इसमें।
दूसरी प्लेसेस इन न्यूज में आ रही है हमारी Honiara port project Solomon Island. Solomon Island पिछले साल ही बड़े ही चर्चे में था। कहा जा रहा है कि चाइना ने अपना एक बड़ा प्रोजेक्ट सोलोमो आइलैंड पे इंस्टॉल कर रखा है। कहा यह जा रहा है कि भाई समुद्र के अंदर, इस आइलैंड में अंदर, समुद्र के अंदर चाइना कोई ऐसी रणनीति बना रहा है जो कि इस पूरे एरिया को कैप्चर कर रहा है। तो आखिर न्यूज क्या है? न्यूज ये है कि चाइनीज स्टेट बैक्ड कंपनी, इन्होंने एक कॉन्ट्रैक्ट जीता है होनियारा पे, जो कि एक की पोर्ट है सोलोमो आइलैंड। सो ये है हमारा सोलोमो आइलैंड होनियारा पे, ठीक है। यहां पैसिफिक ओशन है, ऑस्ट्रेलिया देख रहे हैं आप किधर है, भारत के बिल्कुल नीचे श्रीलंका, उसके नीचे ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, और दाहिने साइड में बिल्कुल ईस्टर्न साइड में हमारा इंडोनेशिया है, ऑस्ट्रेलिया है, और ये पूरा का पूरा ये जो आर्चिपेलेगो है, ग्रुप ऑफ आइलैंड है, वहीं पे आता है Solomon Island. Solomon Island is a group of many islands, जिसको आर्चिपेलेगो कहते हैं। और वहां पे सोलोमो आइलैंड पे होनियारा नाम की एक जगह है जहां पर होनियारा नाम का ही एक पोर्ट बन रहा है। कहा यह जा रहा है कि चाइनीज गवर्नमेंट जो है उन्होंने कॉन्ट्रैक्ट जीता है इसके सपोर्ट में, ठीक है। सो अब देखते हैं, Solomon Island have become a focal point in the diplomatic tussle between China and the US, ठीक। अब इस वजह से यूएस और चाइना में एक टसल हो रही है। क्यों? क्योंकि चाइना कह रहा है कि हमने कॉन्ट्रैक्ट जीता है और हम यहां पर अब अपना पोर्ट बनाएंगे, हम स्ट्रेटेजिक लोकेशन ये हमारी है। यूएस कह रहा है कि ये गलत है, ठीक है। सो ये कंसर्न है चाइना में भी establishing a permanent naval base. So important क्या है कि यहां पर चाइना नेवल बेस बनाना चाह रहा है, ठीक। आगे देखा जाए, सो सोलोमो आइलैंड के बारे में कुछ खास खबरें। अब क्या है भाई, सोलोमो आइलैंड ये एक सॉवरेन कंट्री है, ठीक है। संप्रभुता समझते हैं ना, सॉवरेनिटी, संप्रभुता कंट्री है, consisting of six major islands over 900 smaller islands in Oceania to the east, Papua Guinea to the north west. अब जैसे मैं आपको दिखा देता हूं इस इमेज में, ये देखिए पापा गुएना यहां पे है, ठीक है, वनाटुआ, फिजी, टुवुला, किराबाती, ये सारे के सारे आइलैंड्स हैं, ठीक। तो सोलोमो आइलैंड जो है वो एक सोवरेन कंट्री है जहां पे छह मेजर क्या है आइलैंड है। इसका कैपिटल होनियारा है, इसी के नाम से पोर्ट बनाया जा रहा है, ठीक। ये ethnic Melanesian group of island Pacific lies between Papua New Guinea and Vanuatu. ये लाइन इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा, ठीक है। अब पूछेगा आपसे एग्जाम में सोलोमो आइलैंड किनके बीच में पड़ता है, तो ये है पापुआ न्यू गुएना और वनुटुआ, ठीक। उसके बाद country takes its name from Solomon Island archipelago which is the collection of Melanesia island that also include North Solomon. ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। It exclude island such as Santa Cruz island, renewable, ये भी इतना इंपॉर्टेंट खास नहीं है। ऊपर का एक और ये दो चीजें काफी इंपॉर्टेंट है, ठीक। आगे बढ़ा जाए, हमारी तीसरी प्लेसेस इन न्यूज के बारे में है साहेल रीजन। ये जो एरिया आप देख रहे होगे ये है साहेल रीजन, ये पूरा का पूरा साहेल रीजन है। अब पूछोगे आप ये कौन सा एरिया है? अफ्रीका का मैप देखा आपने, ठीक है, ये है हमारा अफ्रीका का मैप, दिख रहा है आपको, ये ऊपर ये पूरा अफ्रीका का मैप है। ये वाला जो एरिया है बिल्कुल ही सेंटर वाला एरिया, ठीक है, वहीं पर आपको ये इमेज दिखेगी। अब क्या है इस इमेज में? ये है सहारा डेजर्ट ऊपर और ये है साहिल। अब साहिल है क्या? तो बेसिकली इससे रिलेटेड एक स्टोरी है। स्टोरी ये है कि बहुत टाइम पहले यहां पर फ्रेंच, फ्रांस ने अपनी एक टीम भेजी थी ट्रूप्स के लिए। कहा जाता था कि यहां पर जो सेपरेटिस्ट हैं वो एक्टिविटीज चलती हैं, एंटी टेररिस्ट एक्टिविटीज चलती है, टेररिस्ट एक्टिविटीज चलती है यहाँ पर, उसको कम करने के लिए, उसको ख़त्म करने के लिए फ्रांस ने अपनी टीम भेजी थी यहाँ पर। और उस टीम में ऑपरेशन नाम रखा गया था। आगे देखते हैं हम ऑपरेशन क्या रखा गया था, ठीक है। So French President Emmanuel Macron announce the end of the decade long operation, Operation Barkhane in South in Africa Sahel region. क्या नाम है ऑपरेशन का? बरखाने ऑपरेशन, ठीक है। ये ऑपरेशन थोड़ा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो आप ये देख सकते हैं साहेल वाला ये जो एरिया है, ठीक। अब ये क्या है? The name is derived from the Arabic term for coast, shore, and this is explained as being used in figurative sense, यानी कि कोस्ट किनारे भी है, इस साइड इस साइड किनारे है। इधर देखिए ऊपर आपका मेडिटेरेनियन सी, यहां पर अगर आप देखेंगे तो यहां पर आपका बगल में रेड सी है, उसके बाद इस साइड आपका गल्फ ऑफ गुएना है, ऊपर मेडिटेरेनियन सी है, यहां पर ये रेड सी वाला एरिया है, ये मेडिटेरेनियन सी है, है ना। तो चारों तरफ से ये इस तरीके से घिरा हुआ है। तो एक तो ये इंपॉर्टेंस है। दूसरी इंपॉर्टेंस क्या है? दूसरी इंपॉर्टेंस ये है कि फ्रांस जो है वो अपनी मिलिट्री ऑपरेशन सहल में बनाया 2013 में। इस ऑपरेशन का नाम रखा गया था टाइटल्ड ऑपरेशन सेरवल, सेरवल नाम रखा गया था। Limited to targeting Islamic extremist. यहां पर इस टाइम पर अलकायदा ने कंट्रोल कर रखा था उस पूरे रीजन को, तो इस्लामिक एक्सट्रीमिस्ट हो रहा था, यहीं से वेपन्स का आदान प्रदान हो रहा था, एक अड्डा बना के रखे थे यहां पे लोग, ठीक है। सो इसको खत्म करने के लिए ऑपरेशन किसका नाम शुरू हुआ? सेरवल का। लेकिन 2014 में the mission was scaled up और तेजी हुई उस मिशन में, उस ऑपरेशन का नाम दिया गया operation Barkhane, and who was aimed at counter terrorism. So basically वो पूरा जो बेल्ट है उसको काउंटर टेररिज्म का एक ऑपरेशन था, उसको खत्म करने के लिए ही लाया गया था, ठीक है। ऑब्जेक्टिव क्या था कि वहां के जो लोकल लोग हैं उनको असिस्ट करें, उनको सपोर्ट करें, उनको हेल्प करें। किससे? Local arm to prevent the resurgence of non state armed groups across the Sahel region. अब होना यह था कि अगर मामला नहीं होता तो जो इस्लामिक, जो अलकायदा के लोग थे वो धीरे धीरे इस एरिया में कब्जा करने लगते, है ना, और फिर ये एक आईएसआई और ये अलकायदा का एक हब बन जाता जो कि बहुत डिस्टर्ब करता पूरे रीजन में। आपको पता है एक अफ्रीका इकोनॉमिकली कितना वीकर है, ठीक है। किसी को अगर आप दस हज़ार रुपए या वहाँ पे दस हज़ार डॉलर या पाँच सौ डॉलर दे दो तो गोली मारने के लिए किसी को भी रेडी हो जाएगा। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट था इस, इस रीजन को करने के लिए। तो ये था ऑपरेशन सहल का। अच्छा, ये भाई सहल इको क्लाइमेट और biogeographical realms transition between Africa Sahara, तो मतलब ये जो एरिया है ये बहुत ही सेंसिटिव एरिया है तीनों तरफ से, ठीक। ये इको क्लाइमेट के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। Having semi arid climate, it stretches across the North Africa between Atlantic Ocean and Red Sea. जैसा कि मैंने आपको बताया, ये साइड में पूरा अटलांटिक ओशन है और ये रेड सी है, ठीक। तो थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, आप इसको नोट कर लीजिए, इसमें भी स्टार डाल लीजिए आप, ठीक है। ये जो पार्ट यहां पे दिख रहा है वो सारे कंट्रीज के नाम है, यहां पे सारे आपको कंट्रीज के नाम दिख जाएंगे, ठीक है। आगे बढ़ा जाए। अच्छा, खेरसोन, खेरसोन क्यों इंपॉर्टेंट है भाई? Russian troops to withdraw from Kherson. आपको पता है last year फरवरी से ही यूक्रेन रशिया वॉर चल रहा था, इसी दौरान में एक खेरसोन नाम की जगह पता चली। अब आखिर क्या है खेरसोन? खेरसोन बेसिकली यूक्रेन का एक बड़ा ही सेंसिटिव एरिया है, जहां से वो एक स्ट्रेटेजिक लोकेशन मिलती है उसको यूक्रेन की पॉपुलेशन को बचाने के लिए। यह है खेरसोन, बिल्कुल ही एकदम बॉर्डर पर है, ये पूरा यूक्रेन है, ठीक है, और दनाइपर रिवर के पास। अगर आप कहें तो मैं आपको एक बार खेरसों को इस मैप में दिखा देता हूं, ठीक है। यहां पे अगर मैं टाइप करूंगा K H E K H E E R S O N, Kherson Ukraine, ठीक है। ये देखिए, तो ये है वो एरिया खेरसों का, दिखा ब्लैक सी के ऊपर बिल्कुल यहां पर दिख रहा होगा, ठीक है। ये ब्लैक सी है, इस साइड इस्तांबुल बल्गेरिया, ये यूक्रेन है, यूक्रेन का बॉर्डर है। और ये आपको पता ही होगा क्रीमिया, वो एरिया जो 2014 में रशिया ने भाई कब्जा कर लिया था एक तरीके से। सो ये एरिया है, यही है खेरसों, यहाँ पर ये जो पूरी पूरी बात हो रही है, ठीक है। तो चलिए इस मैप में आके देखते हैं हम लोग कि अब इंपॉर्टेंट क्या है, ठीक। So Ukraine's defence and intelligence unit has reported to withdrawal Russian, मतलब कि अब उस टाइम पर ये था कि यूक्रेन के जो इंटेलिजेंस यूनिट है उन्होंने ये रिपोर्ट किया कि भाई रशियन मिलिट्री जो है खेरसों से अब जा रही है, तो वही न्यूज पर आया था कि खेरसों है क्या, ठीक है। ज्योग्राफिकली जो है strategic location for Russia and Ukraine situated in the north west of the Dnieper river. अब जब भी आपको नॉर्थ वेस्ट का पता लगाना है तो आपको पता है कि ये नॉर्थ है, ये साउथ है, ये ये वेस्ट है, ये ईस्ट है। तो नॉर्थ वेस्ट एरिया कहां पे आएगा? ये वाला एरिया आएगा, ठीक। तो यहां पर ये जो एरिया है ये नॉर्थ वेस्ट वाला एरिया है, यहीं पर बात हो रही है कि Share borders with Donetsk, Crimea and Black Sea. ठीक, इसका जो बॉर्डर है वो दोनेत्स्क, क्रीमिया और ब्लैक सी के साथ शेयर करता है। और क्रीमिया आपको पता है कि भाई कैप्चर कर चुका था कब, 2014 में। तो ये एक टेंशन बन के रहा था यूक्रेन के लिए, हालांकि बाद में छूट गया था। ठीक, आई बात समझ में। अच्छा, अगली न्यूज क्या है हमारी पांचवी, रानीपुर टाइगर रिजर्व। क्यों भाई? Map of Ranipur tiger Chitrakoot में है, उत्तर प्रदेश। इतना ही इंपॉर्टेंट है कि ये न्यूज में क्यों आया था और मैप में कहां है। ठीक है, तो आप ये देख सकते हो यूपी कैबिनेट जो है उन्होंने अप्रूव किया है Ranipur tiger reserve under section 38 V wild life protection act as tiger reserve. तो रानीपुर टाइगर रिजर्व को टाइगर रिजर्व का दर्जा दिया गया है। और क्यों भाई? क्योंकि आरडब्ल्यूएस पहले यहां पे टाइगर नहीं हुआ करते थे, यहां के फ्लोरा फना हैबिटेट को देखकर यहां पर टाइगर रख दिया जा रहा है। ठीक है, A pug mark of the animals are frequently seen as there are tigers from nearby Panna. ठीक है, so nearby Panna wildlife sanctuary है, वहां से टाइगर इसमें चले आते हैं, तो पग मार्क्स देखा गया है यहां पर। इस वजह से इस एरिया को भी हम अब रानीपुर टाइगर रिजर्व के नाम से अब जानेंगे। ठीक है, अब ये एरिया कहां है आप मैप में देखिए, रुकिए यहां दिखा देते हैं। ठीक है, सो ये देखिए, ये वो एरिया है national park and sanctuaries of Uttar Pradesh. Total 9 हैं, तो जितने भी ये वाले हैं ना, ये देखिए दुधवा, किशनपुर, कातेरनल घाट, वाल्मीकि नगर, ये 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 लगभग 9 हैं टोटल हमारे कितने नेशनल पार्क और सेंचुरीज ऑफ उत्तर प्रदेश। आई बात समझ में? और ये वाला जो एरिया है वो बिल्कुल बॉर्डर पे है मध्य प्रदेश के, है ना, ये बिल्कुल मध्य प्रदेश के बॉर्डर पे आपका आएगा। ठीक है, अच्छा, इस तरीके से सवाल पूछे जाते हैं। For example, which one of the following protected areas is well known for conservation of subspecies of Indian swamp deer? अब इंडियन स्वैम्प डियर के कंजर्वेशन से कौन सा जो बारहसिंघा होता है कौन कंजर्व करता है? कान्हा, मानस, मुडामलाई या फिर आ, ताल छप्पड़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। तो आंसर यहां पे लिख दिया है मैंने ए, कान्हा नेशनल पार्क जो है वो बारहसिंघा को डेडिकेटेड है किसके लिए? फॉर सब स्पीशीज। ठीक है, तो इस तरीके के आपसे क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। वैसे ही यहां पर पूछा जा सकता है कि भाई रानीपुर टाइगर रिजर्व जो है वो कौन से एरिया में है। ठीक है, चलिए, राम सेतु, अभी हाल ही में अक्षय कुमार की मूवी जो आई थी राम सेतु, उसने एक यूपीएससी एस्पिरेंट्स के लिए एक नई न्यूज़ खड़ी कर दी है कि राम सेतु जो है वो बेसिकली इंपॉर्टेंस क्या है उसकी, हेरिटेज साइट में आता है कि नहीं आता है, कंट्रीज कौन से दो कंट्रीज के बीच में है। तो ये कभी-कभी आसान क्वेश्चन भी लगता है कि हाँ मतलब नहीं आ सकता है, बट आता है भाई, ठीक है। अब क्या है, अ, लंका मेंशन इन रामायणा, ठीक। अब हुआ यहां पे ये है कि द राम सेतु को हम एडम्स ब्रिज के नाम से भी जानते हैं, जो कि 48 kilometre chain limestone shoals between the Rameswaram island to the Sri Lanka Mannar island, ठीक है। ये है इधर इंडिया का हमारा रामेश्वरम आइलैंड, और उस साइड का जो एरिया है उसको कहते हैं मन्नार आइलैंड। तो मन्नार आइलैंड से रामेश्वरम आइलैंड की दूरी है 30 किलोमीटर की है, और यही वो एरिया है ऐसे जो जा रहा है जिसको हम राम सेतु कहते हैं, है ना। किसी रास्ते गए थे श्री राम भाई सीता जी को ले आने। The structure has a lot of significance in Hindu mythology. Hindu believe that this is a bridge, Setu, that built Ram Rama and army cross Lanka. ये तो खैर हम सभी को पता है ये वाली बात, है ना। बहुत लोग यहाँ जाते भी हैं, मिलते भी हैं, देखते भी हैं। सातवां न्यूज हमारी क्या कह रही है कि Batken region Kyrgyzstan Tajikistan conflict. क्या है भाई ये किर्गिस्तान तजाकिस्तान कॉन्फ्लिक्ट का ये एक इंपॉर्टेंट सिनेरियो है। सो बेसिकली मोटे शब्दों में बता दें कि जब सोवियत संघ विभाजित हुआ था नाइंटीज़ में, पंद्रह हिस्से हुए थे सोवियत संघ के, ठीक है, जिसमें से सबसे बड़ा हिस्सा रशिया हुआ, यूक्रेन हुआ, लेकिन उनके कुछ और हिस्से थे जिसको किर्गिस्तान और तजाकिस्तान के नाम से भी जाना गया। जब इन नामों से जाना गया उसके बाद जो है अब इनमें जो है बेसिकली वायलेंट क्लैशेस होने लगी। डिवाइड तो हो गए कुछ शहर, लेकिन उनके अंदर की जो इंपॉर्टेंट चीजें थी, जो बाउंड्री शेयर करते थे, जो रिवर शेयर करते थे, जो इंपॉर्टेंट रिसोर्सेज शेयर करते थे, उसमें कॉन्फ्लिक्ट हो गया, है ना। कैसे इंडिया पाकिस्तान डिवाइड हुआ तो कश्मीर को लेके इतना मुद्दा होता है, कहां कोई सोचा था कि कुछ होगा, लेकिन देखिए आज वही इशू यहां पर भी है। ये वाला जो एरिया है, ये बैटकन रीजन, ये लाल वाला जो एरिया आप देख रहे हैं, यही इंपॉर्टेंट है। इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि ये रीजन बहुत ही मिनरल रिच है, रिसोर्सेज रिच है। तो ये चाह, किर्गिस्तान चाहता है कि हम भी इसमें से फायदा उठाएं, तजाकिस्तान चाहता है हम भी इसमें से फायदा उठाएं, ठीक है। तो ये, ये एक कल्चरल कॉन्फ्लिक्ट है, border drawn from Soviet Unions regardless of ethnic, political, economic and cultural factor caused critical issues between newly independent Central Asian Kyrgyzstan and Tajikistan, ठीक है। बिना किसी कल्चर के ऐसे ही बस डिवाइड हो गया था, लेकिन कुछ मुद्दे जो हैं वो टल जाते हैं, ठीक है। फेरगना वैली है ना, ये मेन फैक्टर बॉर्डर डिस्प्यूट है। फेरगना वैली इंक्लूड्स ये सारे के सारे कंट्रीज हैं। आगे बात समझ में? सो, ये मेन इशू तो इनका ये है। Near by hundred people have been killed and injured, violent clash. हर साल हर हफ्ते कोई ना कोई यहाँ पे अपने अपने अधिकारों को जमाता है और कुछ ना कुछ क्लैश होते रहते हैं। द नेचुरल, ये नेचुरल अंडरग्राउंड वाटर रिसोर्सेज है, इसकी पॉपुलेशन, यहाँ की जो पूरी पॉपुलेशन है वो लगभग पाँच लाख है। And there are enclaves in Baltic region with belonging to Tajikistan and Uzbekistan, ठीक है। अच्छा, what is the issue conflict? अब देखिए लाइन से आपको समझ में भी आ जाएगा, ठीक है। The clashes are repaying old pre and post Soviet era legacies. पहले एक साथ था, बाद में अलग हो गया। अलग होने के बाद कल्चरली, पॉलिटिकली और एथनिकली अलग नहीं हुआ था बाकी सब लोग, लेकिन वो बाउंड्री वैसी की वैसी रह गई। द बॉर्डर्स टू रिपब्लिक वो डिमार्केटेड। जोसेफ स्टालिन उस वक्त रशिया की लीडरशिप थे, ठीक है। पहले कॉमन राइट्स थे नेचुरल रिसोर्सेज पे, लेकिन जब डिवाइड हो गया तो लोग लड़ने लगे। The issue of delimitation of border is a relic to Soviet era और almost half of its close border, thousand border is disputed. एक हजार किलोमीटर का जो बॉर्डर एरिया है वही डिस्प्यूटेड है, ठीक है। सो अब आपको बात समझ में आ गई होगी। चलिए अगली न्यूज है हमारी रामसर वेटलैंड इन इंडिया। ये बहुत ही पॉपुलर है। रामसर साइट्स को तो मुझे बताने की आपको जरूरत है नहीं। तो रामसर क्यों न्यूज में आता है? जब न्यूज में आता है तब कोई साइट्स ऐड होते हैं, और वही हुआ कि last year रामसर साइट्स में कुछ चीजें ऐड हुई थी, ठीक है। जैसे कि ये एरिया है, ये सारे पिंचवरम मनग्रूव, साख्या सागर, पलिकर्णम मार्श और पाला वेटलैंड, कारीकिली बर्ड सेंचुरी, ये सारे के सारे पांच जो हैं वो ऐड हुए हैं। और कुल मिला के हमारे पास चौवन, थोड़ा वाद विवाद इसमें होता रहता, चौवन है, बावन है, पचपन है, हाल फिलहाल में चौवन, फिफ्टी फोर वेटलैंड्स हैं हमारे भारत में, ठीक है। इससे रिलेटेड कुछ इंफॉर्मेशन यहां पे देखी जा सकती है, आइए देखते हैं। रामसर साइट्स इन इंडिया, कितने रामसर साइट्स हैं, है ना। आपको याद है मैं अभी थोड़ी देर पहले आपको दीपोर लेक के बारे में बता रहा था, तो ये है वो दीपोर लेक जिसमें एकमात्र रामसर साइट है आसाम स्टेट में, ठीक है। दीपोर बील, गुवाहाटी में, सॉरी, है ना, दीपोर बील, याद आ गया। और ये देखिए Nal Sarovar bird sanctuary, Keoladeo national park, Sambhar lake, कई सारे हैं ऐसे वेटलैंड्स हैं, ठीक है। तो Ramsar sites maps in India इस वाले एरिया में बिल्कुल नहीं है, किसी किसी स्टेट में तो है ही नहीं। ये भी सवाल आ सकता है कि, कि इनमें से कौन सा एरिया है जहाँ पे रामसर साइट्स नहीं है, ये भी एक क्वेश्चन है। तो इस मैप में देख के आप लगा सकते हैं अंदाजा, है ना। अच्छा, स्ट्रेट ऑफ होर्मुज, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। स्ट्रेट ऑफ होर्मुज बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप चार मार्क्स कर लीजिए। नौ, नौ नाइन्थ है हमारा।
डिटेल में बात करें तो स्ट्रेट ऑफ होर्मुज बेसिकली ये आप देख रहे हैं पर्शियन गल्फ, इराक, ईरान, ठीक है। कौन सा एरिया है मैप में मैं आपको खोल के दिखा देता हूं, ठीक। ये है हमारा मैप, यहां से आते हैं हम, लिखते हैं strait, S T R A I T, strait of Hormuz, ठीक है। ये मैप ले गया हमारा स्ट्रेट ऑफ होर्मुज के पास, ठीक है। स्ट्रेट ऑफ होर्मुज मैप आ गया। ये है वो स्ट्रेट ऑफ होर्मुज, ये बिल्कुल कोने में दिख रहा होगा आप लोगों को। सो आउटर एरिया बता दें, ये Pakistan, Afghanistan, Iran, Saudi Arabia, ठीक है, ये मिडिल ईस्ट आ गया आपका। और स्ट्रेट ऑफ होर्मुज बिल्कुल ही इस पॉइंट पर है। ये देखिए दुबई होते हुए बंदर अब्बास पोर्ट है, ये बहुत ही क्रूशियल है। पर्शियन गल्फ का रास्ता देता है, गल्फ ऑफ ओमान में जाता है और फिर यहाँ से चाबहार पोर्ट वगैरह ये जाता है। बहुत ही क्रूशियल है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसको मैं ब्लैक से हाईलाइट कर देता हूँ आप लोगों को, ठीक। पर्शियन गल्फ से होते हुए यूं यूं आपके ऑयल्स के बैरल्स जाते हैं। ये चाबहार पोर्ट है जो कि बहुत हेल्प करता है, ग्वादर पोर्ट है जो कि बहुत हेल्प करता है इंडिया में। यहाँ से डायरेक्ट ट्रांसफ़र होता है मुंबई, ये मुंबई यहाँ से डायरेक्ट ऑयल्स के बैरल्स ट्रांसपोर्ट होते हैं और, और भी ट्रेड जो हैं जो मिडिल ईस्ट में होते हैं वो ट्रांसपोर्ट यहीं से होते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है, इंडिया ने इन्वेस्ट भी किया है चाबहार पोर्ट पे, ठीक है। अब ये देखिए, ये जो रास्ता है यही है स्ट्रेट ऑफ होर्मुज, यहीं पे ये यहाँ पे बहुत डीप है, ये यहाँ पे बहुत डीप है और ये थोड़ा सा शैलो, हल्का सा यहाँ पे चढ़ान हो जाती है, ठीक। अब इसमें क्या रीजन है, स्ट्रेट ऑफ होर्मुज में क्या बात आई है, वो हम अपने डिटेल में इसमें देखते हैं, ठीक। क्या कहा गया है भाई कि US navy warship fired a warning flare to wave off Iranian speed boat coming straight at its इतना, ठीक है। तो ईरान की स्पीड बोट जो है बहुत तेजी से आ रही थी, तो एक, एक अलार्म जारी किया। हालांकि वो न्यूज़ इंपॉर्टेंट उतनी नहीं है, लेकिन इंपॉर्टेंट क्या है यहाँ पर कि भाई ये है क्या। Strait of Hormuz, narrow waterway in the Middle East, most sensitive transportation choke point for global oil supplies. ये ध्यान रखिए, ये चोक पॉइंट है, अगर ये एरिया बंद हो जाए तो बहुत समस्या होगी ऑयल बैरल्स को हमारे ट्रांसपोर्ट करने में, ठीक है। अब डिटेल में इसको समझ लेते हैं कि आखिर है क्या होर्मुज, ठीक।
30 माइल का एक पूरा का पूरा चैनल है जो इतना बड़ा सा मुंह खुला था। नॉर्थ वेस्ट पॉइंट है between Omani Musandam peninsula and Iran. ठीक, ओमानी मुसद्दम पेनिनसुला मतलब ईरान और ओमानी के बीच में है, ये ईरान है और ये ओमानी मुसद्दम पेनिनसुला, इसी के बीच में ये पड़ता है। ऑलराइट, इट्स डेप्थ मुसल्लम ये तो हमने डिस्कस कर ही लिया है। अच्छा, why it is important? Oil tanker carrying crude from ports on Persian through the strait. ठीक है, 21, ये यह देखिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये फिगर देख के आपको पता चल जाएगा कि 21 million barrel oil a day, 21 million, एक मिलियन में 10 लाख, तो 2 करोड़ 10 लाख बैरल्स एक दिन में जाते हैं। ये 2018 का आंकड़ा है। मतलब पूरे विश्व की 21% ग्लोबल पेट्रोलियम लिक्विड कंजम्पशन यहीं से जाती है। तो आप समझ सकते हैं कितना इंपॉर्टेंट है ये। ठीक, अब हमारा आता है दसवां नगोर्नो कराबाह रीजन। अब क्या है नगोर्नो कराबाह रीजन? इसकी भी एक अपनी हिस्ट्री है, इसकी भी एक अपनी कहानी है, तो इसको भी हम समझते हैं। दोस्तों फिर से हम सोवियत संघ के बारे में बात करेंगे। जब 15 हिस्सों में बटा सोवियत संघ, तो यहां पर भी एक और एथनिक टेंशन हुई रिसोर्सेज को लेके। उनमें से एक छोटा सा शहर आता है अजरबैजान और अर्मेनिया। अब इसमें क्या है? अब अजरबैजान और अर्मेनिया को लेकर ये नगोर्नो कराबाह, ये लाल कलर का आप देख रहे हैं, ये नगोर्नो कराबाह जो है वो टेंशन दे रहा है। अजरबैजान कहता है कि जब डिवाइड हुआ था तब पेपर के अकॉर्डिंग ये नगोर्नो कराबाह हमारा एरिया है, लेकिन अर्मेनिया हमेशा से कहता है कि नहीं ये हमारा एरिया है, आप लोगों ने जबरदस्ती कैप्चर किया है। तो अर्मेनिया यहां पर अपने सिक्योरिटी फोर्सेस लगाकर रखता है कि अजरबैजान में ना चला जाए। ठीक है, so Armenia and Azerbaijan agreed on a deal with Russia to end a fierce clash over Nagorno-Karabakh after a string of Azerbaijan victory over the fight to retake dispute region. मतलब कि अर्मेनिया और अजरबैजान ने रशिया के साथ दोस्ती की है, कहा कि अब भाई खत्म करो मामला, बहुत सालों से चला आ रहा है तुम लोगों का, और अजरबैजान ने फाइनली विक्ट्री पाई है इस वाले एरिए पे। ठीक, कॉन्फ्लिक्ट क्या था कि 1200 have lost life during these these Karabakh region, और कई लोगों तो डिस्प्लेस भी हुए हैं। ठीक है, दिक्कत क्या आई थी इन लोगों में? Since conflict started September, multiple ceasefire हुए यहां पे दोनों तरफ से, लेकिन कोई भी सक्सेसफुल नहीं हुआ। ये जो डील है ये कॉन्फ्लिक्ट है दोनों नेशन के बीच की डील है। आखिर क्या है नगोर्नो कराबाह? सो नगोर्नो कराबाह एक इंटरनेशनल रिकॉग्नाइज्ड है, मतलब इंटरनेशनली रिकॉग्नाइज किया गया है अजरबैजान के हिस्से में, लेकिन the region is controlled by Armenia, जैसे कि मैंने आपको कहा। It has been a part of Azerbaijan since the Soviet era. याद है सोवियत एरा, लेकिन जब सोवियत डिवाइड हुआ था तो अर्मेनिया का कहना है कि भाई ये हमारे हिस्से में है। ठीक है, so when the Soviet Union began collapse in the late 90s, Armenia's regional parliament voted for the region's transfer to Armenia. तो इसी से संबंधित ये न्यूज़ में आया और आपको पता चल गया कि भाई नगोर्नो कराबा अगर पूछेगा कोई कहाँ पे है तो ये लोकेशन ही आएगी आपको पूछने के लिए कि इन कंट्रीज के बीच में आती है। ठीक है, Kartarpur corridor, Nirguna cult. So basically ये न्यूज में इसलिए आया था कि पाकिस्तान जो है वो करतारपुर कॉरिडोर गुरुद्वारा साहिब जो है उसको एक ट्रस्ट को दे रहा है, कह रहा है कि गुरुद्वारा जो है वो सही से काम नहीं कर रहे हैं, फॉलो नहीं कर रहे हैं, तो इनकी जो डिटेलिंग है, इनकी जो ऑपरेशंस है वो पाकिस्तान एक ट्रस्ट को दे रहा है। ये वही करतारपुर साहिब गुरुद्वारा है जो फाउंड किया गया था सिख के पहले गुरु गुरु गोविंद द्वारा, है ना। और आ, इसका मतलब होता है प्लेस ऑफ गॉड, नीचे लिखा हुआ है प्लेस ऑफ गॉड, पूरा का मतलब होता है द करतारपुर मीन्स, है ना। तो करतारपुर कॉरिडोर जो है वो Darbar Sahib Gurdwara in Narowal district of Pakistan, जो कि डेरा बाबा नानक श्राइन के साथ मिलता है। तो ये वाला जो बॉर्डर है वो पाकिस्तान का इस वाले भारत के बॉर्डर से मिलता है और ये एक इमोशनल काफ़ी डिस्ट्रिक्ट है, थोड़ा मोड़ा डिस्प्यूट भी होता रहता है। लेकिन the corridor is being built to commemorate 550वां birth anniversary celebration of Guru Nanak Dev, founded Sikhism 12 नवंबर 2000 इतना, तो 2019 में ये स्थापित हुआ था। किस लिए? ये 550वां बर्थ एनिवर्सरी है, उनको कोमेमोरेट करने के लिए किया गया था। ठीक है, तो कहाँ पे है आपको पता चल गया कि ये करतारपुर नरोवल पाकिस्तान में है, लेकिन इसका एक हिस्सा जो है वो डेरा बाबा नानक, वो कौन से डिस्ट्रिक्ट में है? हमारे आ, इन पंजाब के प्रोविंस में आता है। ठीक, अच्छा ये भी देखिए 1504 एडी में इसको स्थापित, मतलब गुरु नानक देव जो है इसको स्थापित किए थे करतारपुर को। अब मैं अगला सवाल देखिए कि दादू दयाल, गुरु नानक, त्यागराजा, इनमें से कौन सा ऐसा है जो कि लोधी डायनेस्टी में fell and Babur took over? Who among the following were preaching when Lodhi dynasty, है ना, मतलब ज्ञान वान कौन देता था जब लोधी डायनेस्टी गिर गई थी और बाबर टुक ओवर, बाबर आ, आ चुके थे। अब आपको यहीं पे मैंने दिखाया है 1504, और देखिए फिफ्टींथ वाले सेंचुरी में बाबर कब आए थे, तो आप साफ साफ आंसर इसका बी है, गुरु नानक होगा। ठीक है, बारहवां ताइवान स्ट्रेट क्यों न्यूज में है भाई? ताइवान स्ट्रेट रिसेंटली आपको पता होगा कि भाई जो यूएस की वॉरशिप है वो ताइवान तक पहुंची और बेसिकली एक रूटीन एक रूटीन चेकअप था, वहां पे पहुंची और चाइना को दिक्कत हो गई यहाँ पे। तो इस एरिए में जो यूएस की वॉरशिप है वो विजिट की और चाइना को हो गई प्रॉब्लम। उन्होंने क्या किया कि पूरे के पूरे ताइवान को घेर लिया, बोला कि ताइवान जो है वो चाइना का एक एक्सटेंडेड पार्ट है जो कि बहुत पहले 1950s के टाइम पे चाइना और ताइवान एक ही हुआ करता था। लेकिन अब देखिए मामला क्या है। अब मामला यहां पे आ रहा है कि The Taiwan strait, जिसको फॉर्मोसा स्ट्रेट भी कहते हैं, ये 180 kilometre strait separating the mainland China. ये पूरा का पूरा जो स्ट्रेट है वो 180 किलोमीटर का है, ये पूरा ऐसे, ये पूरा ऐसे 180 किलोमीटर का स्ट्रेट है, ठीक है। The strait is currently part of South China Sea and connects to the East China Sea, ठीक। साउथ चाइना सी किधर है? ये ईस्ट चाइना सी ये है, तो ऐसे जाके ऐसे ये कनेक्ट कर रहा है पूरा, ठीक। The entire strait is on Asia's continental shelf. Image ध्यान में आ गई आपको कहां पर है? China, Taiwan, Taiwan strait, East China Sea ये कनेक्ट कर रहा है। ये इसका सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। Historically People's Republic of China and Taiwan espoused one China policy that considered strait part of exclusive, क्या है, exclusive economic zone of single China. तो ताइवान जो है वो अपने आप को एक, अ, स्पेशल इकोनॉमिक जोन जैसा कहता है चाइना की बहुत पहले के टाइम पे हुआ करता था। Which one of the following can one across if one can across if one travels through the Strait of Malacca? Strait of Malacca किधर है? ये देखिए, ये है स्ट्रेट ऑफ मलक्का, और अगर हम इधर से जाएंगे तो कौन सा, अ, कौन सा सिटी पहले आएगा, कौन सा देश पहले आएगा? तो सिंगापुर डी ऑप्शन है, क्योंकि यहां से है, सिंगापुर से होते हुए ये मलक्का जा रहे हैं, कुआलालंपुर, मलेशिया, फिर इधर निकल आएंगे भारत के पास, ठीक है। ये क्वेश्चन, इस तरह के क्वेश्चन बन सकते हैं, आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। रामगढ़ विषधारी टाइगर रिजर्व किधर आता है? रामगढ़ विषधारी, और क्यों आया है न्यूज में? Ramgarh Vishdhari wildlife sanctuary is notified as a tiger reserve after a note by union ministry. ठीक, अब यहां पे आपको बताना पड़ेगा कि भाई क्यों, क्या रीजन था कि एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को टाइगर रिजर्व बनाया गया था, ठीक है। तो ये क्या है, कौन करता है इसको? अच्छा, ये भी कौन, कौन सी ऐसी मिनिस्ट्री है जो कि, अम, टाइगर रिजर्व को वाइल्ड लाइफ बना दे, वाइल्ड लाइफ को नेशनल पार्क बना दे, आखिर कौन सी मिनिस्ट्री है? तो ministry of environment forest and climate change, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, मिनिस्ट्रीज भी पूछते हैं तो आपको वो मेंशन करना पड़ेगा। Ramgarh Vishdhari located mostly in Bundi district, in part in Bhilwara and Kota district. Bundi में है ये, ठीक, कहां पर? रामगढ़ विषधारी टाइगर रिजर्व, ये बूंदी में, राजस्थान बूंदी, जो कि कोटा से उदयपुर से काफी पास मर, पास में पड़ता है ये, ठीक है। It is also home to wolf, leopard, striped hyena, chinkara, antelope, foxes और भी जानवर रहे हैं यहाँ पे। It's now the fifty second tiger reserves and Rajasthan fourth after Ranthambore, Sariska, Mukundra. ये इंपॉर्टेंट है, इसको नोट कर लीजिएगा, ये काफी इंपॉर्टेंट है कि राजस्थान का चौथा है, तो बाकी का तीन कौन कौन सा है? बाकी का तीन है रणथंभौर, सरिस्का, मुकुंदरा, है ना। मुकुंदरा यहां पे, रणथंभौर यहां पे, सरिस्का यहां पे, तीनों ही दे रखा है इसमें, ठीक है।
तो ऐसे नहीं है कि अगर ये चौथा न्यूज में है तो यही आएगा, नहीं, पिछला तीन कौन कौन सा और वो कहां पे हैं वो भी आ सकता है, तो आप इसको समझ लीजिएगा, ठीक है। और ये इमेजेस मैंने लगा रखी है, पीपीटी आप ले लीजिएगा टेलीग्राम ग्रुप से हमारे, एक से लेकर बावन तक सारे के सारे जो टाइगर रिजर्व्स हैं वो मिल जाएंगे आपको यहां पे, ठीक है। अच्छा ये देखिए एक अगला प्रश्न आ ही गया कि from the ecological point of view, ठीक है, which one of the following assumes importance in being a good link between Eastern Ghats and the Western Ghats. इनमें से कौन सा टाइगर रिजर्व ही कहें या फॉरेस्ट जो भी लिखा हुआ है वो एक बढ़िया सामंजस्य करता है ईस्टर्न घाट का और वेस्टर्न घाट का। अब देखिए इसमें सबसे बढ़िया मैं आपको दिखा देता हूं, यहां पर 36 नंबर जो है वो है सत्यमंगलम टाइगर रिजर्व। तो यहां पर सत्यमंगलम टाइगर रिजर्व जो है वो बिल्कुल इस साइड में, वही जो है सही आंसर इसका ए है। तो वो एक अच्छा लिंक होता है वेस्टर्न घाट और ईस्टर्न घाट का। इस तरीके से क्वेश्चन आते हैं, ठीक। अब हमारा आ गया क्वेश्चन स्यूज कैनाल, चौदहवां नंबर। स्यूज कैनाल दोस्तों काफी इंपॉर्टेंट है, इसको आप फोर स्टार कर ही लीजिए। Suez Canal is very very important, ठीक। पहले आपको दिखा दें स्यूज कैनाल भी आ, क्या है इंपॉर्टेंस, ठीक। ये है, ठीक, ये Cyprus, Lebanon, Beirut, Jordan, Jerusalem, Cairo, और यहां आता है आपका स्यूज कैनाल। ये एरिया है ऐसे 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 ऐसे, ठीक है। एथेंस है इधर आपका भाई, सीरिया, इराक, बगदाद, ठीक है। अब इंपॉर्टेंस क्या है स्यूज कैनाल की, आइए देखते हैं इधर। Cash strapped Egypt increase transit fee for ships. So Egypt ने ट्रांजिट फी लगाई है जितने भी शिप्स निकल रही हैं स्यूज कैनाल के तहत। ये देखिए ग्रेट बिटर लेक है, गुल्फ ऑफ सुएज है। तो आपको यहां से सवाल कई सारे उठ सकते हैं कि सुएज कैनाल जो है वो किस तरीके से पास करता है, ठीक है। लेक मंजाला, उसके बाद ग्रेट बिटर लेक है, फिर उसके बाद गल्फ ऑफ सुएज है, ऐसे जाता है, ठीक है। और मेडिटेरेनियन सी के तहत और पेनिनसुला, सी पेनिनसुला के तहत ही आता है। कब बना था? Constructed by Suez Canal Company between 1859 and 1866। It's officially opened 17 November 1869। एक सौ तिरानवे, लगभग एक सौ चौरानवे किलोमीटर की इसकी लेंथ है। Northern and southern access channel, north और साउथ की एक्सेस चैनल ऊपर से नीचे तक आता है, ठीक है। Suez Canal is an artificial sea level waterway in Egypt connecting Mediterranean Sea to Red Sea through the Isthmus of Suez and dividing Africa and Asia. इस साइड हो गया अफ्रीका, इस साइड हो गया एशिया, स्यूज कैनाल बीच में है, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है।
ये इंपॉर्टेंट, ये, ये वाला लाइन याद रखिए, थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, ठीक। चलिए, ये इमेज मिल गई, दिख गई स्यूज कैनाल के बारे में, क्योंकि ये crucial oil, natural gas, cargo shipping है। हमने स्ट्रेट ऑफ होर्मुज याद रखा था। स्ट्रेट ऑफ होर्मुज के बाद जो सबसे इंपॉर्टेंट आता है वो ये है Suez canal. 7% of world's oil. Africa complete journey होती है और Egypt's 5.61 billion of revenues from last year. तो Strait of Hormuz, Suez Canal is very very important, जो सेंट्रल एशिया में है वो काफी इंपॉर्टेंट है। अब आगे बढ़ते हैं, ये एक सवाल है, इससे भी देखिए, new canal across Kara isthmus between the Gulf of Siam and Andaman Sea, de opening Malacca Strait. क्या बात हो रही है यहाँ पे? Between Bharat and East Asia, Bharat और ईस्ट एशिया, ठीक। The navigation time and distance can be greatly reduced by which of the following? इनमें से कौन सा जो है टाइम रिड्यूस हो सकता है? आंसर है इसका बी, यानी कि to opening a new canal across Kara isthmus between Gulf of Siam Andaman Sea. East Asia की बात कर रहा है, उस साइड की बात कर रहा है, ठीक है। अच्छा, सेला पास टनल प्रोजेक्ट पंद्रहवां न्यूज हमारा है। सेला पास बहुत खबरों में आया था, किस वजह से भाई? ये एक इंटरनल रोड बनाई जा रही है नॉर्थ ईस्ट में। दोस्तों ट्रांसपोर्टेशन की बहुत दिक्कत है, कंस्ट्रक्शंस नहीं है, अच्छी फैसिलिटीज रोड की नहीं है, इस वजह से डेवलपमेंट बहुत कम हो पाती है। इसी के लिए चाइना जो है वो अरुणाचल प्रदेश में और लद्दाख वाले रीजन में बहुत बड़े लेवल पर कंस्ट्रक्शन कर रहा है, रोड बना रहा है। तो भारत के लिए ये बहुत ही बढ़िया मौका था सेला पास टनल बनाने का। लगभग मेरे ख्याल से 12 किलोमीटर की ये टनल है और बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइज ब्रो जो बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन है उसके तहत ये रोड बनी हुई है in the weather and heavy snowfall, ठीक है। It is being built on estimated cost of, इतना कोई इंपॉर्टेंट नहीं है। It aims to provide all weather connectivity to Tawang, Arunachal Pradesh as an area entirely by China and forward. ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है और ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है क्योंकि बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन के तहत इसको बनाया गया है। कहां पर आता है आप देख सकते हैं, ये है सेला पास, ठीक है, सेला पास, ईटानगर, भूटान। ऑलराइट, स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंट क्या है? Lack of motorable road and rail connection in India's north east, Arunachal Pradesh in particular, ये मैंने आपको बता दिया है, ठीक है। Analyst have been warning of China building infrastructure including access, ये भी मैंने आपको बताया है कि भाई चाइना ऑलरेडी बना रहा है, जिसकी वजह से वो आगे और बढ़ता जा रहा है, कनेक्टिविटी अच्छी है रोड की, हमने भी ये बनाया है। Once completed, this would result in all weather connectivity to Tawang and forward areas reducing to more than, तो लगभग डेढ़ दो घंटे की ट्रैवलिंग को फटाक से कंप्लीट कर दिया है, एक स्मूथ ट्रांजैक्शन दिया है।
पैंगोंग सो, पैंगोंग सो लेक आपने सुना ही होगा। पैंगोंग सो पर क्यों न्यूज में आया? न्यूज में इसलिए आया कि चाइना जो है is building a bridge across Pangong Tso and connecting north and south bank which significantly reduce time for moving troops. ठीक है, तो ये है पैंगोंग सो, ये वाला एरिया आप देख रहे हैं। तो नॉर्थ और साउथ इस डायरेक्शन में ये रोड ऐसे बन रही है। ठीक है, जैसे ये रोड बन रही है तो जैसे रोड बनती है तो कनेक्टिविटी आसान हो जाती है, जो ट्रांसपोर्टेशन है, बिजनेस, ट्रेड, कॉमर्स ठीक हो जाता है। तो चाइना यहाँ पर बना रही है, इसीलिए ये न्यूज़ में है। पैंगोंग सो या पैंगोंग लेक, ये एंडोरिक लेक है, the Himalayan situated at the height of इतना, और ये उतना खास इंपॉर्टेंट नहीं है। द लेक पाँच किलोमीटर छः किलोमीटर की इंपॉर्टेंट नहीं है, कहाँ पर फॉर्म होती है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, Pangong Tso sixty percent of the length lake lies in Tibetan autonomous region. ये जो एरिया है वो तिब्बत का एक ऑटोनोमस रीजन है, वहां लाई करता है। पांच किलोमीटर ये इंपॉर्टेंट नहीं है। सिग्निफिकेंस क्या है भाई? It lies in the path of Chushul approach is one of the main approach that China can use for an offensive attack on Indian territory. यहाँ पे अगर अच्छे तरीके से बना ले तो एक चुशुल पॉइंट है, वहां से अटैक कर सकता है भारत को स्ट्रेटेजिकली, तो ये इंपॉर्टेंट लोकेशन बन सकता है। तो ये इंपॉर्टेंट है, इसको आप टिक कर लीजिएगा। ठीक, अच्छा दूसरा एक ये इंपॉर्टेंट है कि 1962 के वॉर में this was where China launched its main offensive. The Indian army fought heroically at Rezang La under Major Shaitan Singh. ये इंपॉर्टेंट है, इसको नोट कर लीजिएगा। ठीक, not far away to the north of the lake is the army's Dhan Singh Thapa post, named after Major Dhan Singh Thapa, who awarded the country's highest gallantry award Paramvir Chakra. इसी पोस्ट के पास ही एक धन सिंह थापा पोस्ट है जो कि सबसे आखिरी है भारत की तरफ से, और ये परमवीर चक्र भी इनको नवाजा गया था। Major Thapa and his platoon were manning the Sirijap one outpost which essential for the defence in the Chushul airfield. जब बासठ में युद्ध हुआ था, भारत हार गई थी, लेकिन ये जो मेंटेन किया गया था यहाँ तक का जो पोजीशन थी वो मेजर थापा के बुद्धिमत्ता से और पूरे ट्रूप से ही के वजह से मेंटेन किया गया, तो उसको अब मेजर थापा पोस्ट भी कहा जाता है। ठीक है, अच्छा इंदिरा पॉइंट न्यूज में आया था, तो इंदिरा पॉइंट न्यूज किस लिए है भाई? आपको पता है कि इंदिरा पॉइंट बिल्कुल अंडमान निकोबार के नीचे आता है। ठीक, अब क्यों आया है? Swarnim Vijay Varsh victory flame was taken to Indira Gandhi. Swarnim Vijay Varsh victory ये इंपॉर्टेंट है, अभी डिस्कस करेंगे। इसको लेके गया गया था इंदिरा पॉइंट पे, तो इसलिए ये इंपॉर्टेंट हो गया। ये एक सदर्न मोस्ट टिप हमारे कंट्री का है, बाईस अगस्त को वाला मामला हुआ था। तो Indira Point is a southern most India, it is a village in the Nicobar district, a great Nicobar island. तो आप कह सकते हैं कि ये निकोबार, uh, अंडमान एंड निकोबार का जो एक छोटा सा विलेज है, ठीक है, रोंडो आइलैंड जो इंडोनेशिया में है, वो इंडोनेशिया का जो रोंडो आइलैंड है वो इंदिरा पॉइंट से 145 किलोमीटर की दूरी पे है, 80 nautical miles from Indira Point. और इसको फॉर्मली भी एक नाम दिया जाता है पिगमेलियन पॉइंट और and Parsons Point. It was rename in the honour of Indira Gandhi during mid eighties. तो इसको, इसका पुराना नाम यही, कोई खास इंपॉर्टेंट नहीं है ये। Galathea National Park and light house are the major attraction. तो ये आप देख सकते हैं, ये गालाथिया नेशनल पार्क यहाँ पर है, ये थोड़ा सा दे-, देख सकते हैं हम। अच्छा, इंपॉर्टेंट क्या है, भारत और इंडोनेशिया जो है वो अपनी डीप सी पोर्ट सबांग को स्ट्रेटेजिक लोकेशन से अपग्रेड कर रहा है। क्यों? क्योंकि उसको अपनी मिलिट्री और इकोनॉमिक कोलैबोरेशन को बढ़ाना है, ताकि इस चैनल में ग्रेट निकोबार और रोंडो आइलैंड स्टैब्लिश हो और एक इंदिरा पॉइंट उसका एक मेजर हिस्सा हो। तो इंदिरा पॉइंट से लेके इंडोनेशिया का ये जो, अ, रोंडो आइलैंड है वहाँ पे एक मिलिट्री एक्सरसाइज की कोलैबोरेशन हुई है और, अ, जो पूरा मैरीटाइम वहाँ पर जो फैसिलिटी दी जा रही है वो इस, इस पूरे के पूरे प्रोसेस से हो रहा है। अच्छा, स्वर्णिम विजय वर्ष क्या है? It is mark fiftieth anniversary of 1971 India Pakistan war, इस वजह से उसको वहाँ लेके गया गया था। Vijay Diwas is celebrated every year on December 16 to mark the triumph of liberating Bangladesh, ठीक है, ईस्ट पाकिस्तान जिसको कहते हैं। अच्छा, कोलोराडो रिवर बेसिन अठारह न्यूज, अठारहवीं न्यूज है। कोलोराडो रिवर बेसिन इसलिए न्यूज में आया था कि बेसिकली सूख रही है। ये कोलोराडो रिवर बेसिन है जो कि यूएस से होते हुए मैक्सिको जाती है, ये सूख रही है, इसलिए ये न्यूज में आया था। तो आपको देख लीजिए, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। क्यों इंपॉर्टेंट था भाई कोलोराडो? क्योंकि शॉर्टेज ऑफ ड्रॉट, ठीक है। Colorado river flows from Rocky Mountains into southern west US and into Mexico, ठीक है। इधर से होते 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 ऐसे होते होते मैक्सिको में चली जाती है। River is fed by snow melt from the Rocky and Wasatch Mountains and flows distance of over 250 kilometre. River Ganga through distance of इतना 250 किलोमीटर क्रॉस इन मैक्सिको, ठीक है। सो ये इंपॉर्टेंट आता है कि भाई, हालाँकि खास नहीं, एक ही स्टार मैं इसको दूँगा, ये कुछ बहुत ज़्यादा मैटर ऑफ इंटरेस्ट नहीं है, लेकिन हाँ, कोलोराडो रिवर बेसिन न्यूज़ में काफ़ी चर्चे में था। 19वां है पोर्ट ऑफ निंगबो जूशान। कहाँ है भाई पोर्ट ऑफ निंगबो? ये इसलिए न्यूज़ में था क्योंकि इसको बंद कर दिया गया था कोविड के टाइम पे। कोविड के टाइम पे इसको बंद कर दिया गया था। चाइना का है ये, ये पूरा चाइना वाला एरिया है, है ना।
और क्योंकि यहाँ पे कोविड के पेशेंट्स मिल गए थे इस वजह से इसको बंद कर दिया गया। अच्छा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि पोर्ट ऑफ निंगबो जोशोन, ये पोर्ट है सबसे बिजिएस्ट है वर्ल्ड का। ये लगभग आठ सौ उन्यासी million tons of cargo export करता है, 2015 का ये डेटा है। The port is located Ningbo and Zhoushan on coast of East China Sea in Zhejiang province of the southern part of Huangzhou Bay cross. तो ये वाला पार्ट थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, उसको आप लोग स्क्रीनशॉट या फिर डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है। कहां पर है ये? ईस्ट चाइना में है, वेस्ट चाइना में है, साउथ में है, किसको कनेक्ट करता है वो है, ठीक। The port is cross road on the north south inland and coastal shipping route, ठीक, ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। The port consist of several port of beryllium, ये भी इंपॉर्टेंट नहीं उतना, जो पहले बताया था उसको देख लीजिएगा। How it is likely to affect global trade, ठीक है, it affects the aftermath of COVID nineteen, global supply chain remain fragile, हमें पता ही था लॉजिस्टिक्स वगैरह सब बहुत फ्रेजाइल हो चुके थे। This has not only resulted in growing backlog of shipment but also cause freight charges. ये रीजन आप बता सकते हैं इसका कि कितना बड़ा ये रोल प्ले करता है चाइना की इकोनॉमी में, और चाइना से जुड़े और भी जो देश हैं जो कि, अ, ट्रेड एंड कॉमर्स के लिए यूज किए रहे हैं उनके लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आई बात समझ में? साउथ चाइना सी, चाइना से ही रिलेटेड कुछ ना कुछ आ गया फिर से। So South China Sea basically क्या मसला यहां पे हो रहा है, चाइना कहती है, ये है तवांग, ताइवान, ये चाइना, वियतनाम है, ये मलेशिया, इंडोनेशिया, आपको आइडिया लग गया होगा मैं कहां बात कर रहा हूं। ये दो आइलैंड हैं, पारासेल्स और स्प्रैटलिस। चाइना कहता है कि ये वाला जो ये लाल एरिया देख रहे हैं आप, ये जितने लाल वाला एरिया है 1 2 3 4 5 6 7 8 9, चाइना कहता है ये हमारा एरिया है। चाइना कहता है ये लाल वाला जो एरिया है वो हमारा एरिया है। और यूएस कहता है कि भाई थोड़ा हिसाब से, कोई आपका एरिया नहीं है, ये ऑलरेडी डिफाइंड है, ये हमारा एरिया है, है ना, हमारा एरिया, हमारा एरिया में लड़ रही हैं चीजें। So Pentagon chief has said Beijing जो है, यहां बीजिंग कह रहा है कि हमारा यहां पे एरिया है, और पेंटागन चीफ कह रहे हैं कि भाई ऐसा है जो चाइना क्लेम कर रहा है बिल्कुल गलत है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। No basis international law, international law में इसका कोई चाइना के फेवर में कोई जवाब ही नहीं है, ठीक है। China's growing assertiveness in hotly contested water. South China Sea dispute क्या है? ये एक ऐसा डिस्प्यूट है टेरिटरी का, सोवरेनिटी का और ओशन एरिया का कि जो ये दोनों आइलैंड्स हैं, ये दो आइलैंड हैं, चाइना क्लेम कर रहा है कि भाई ये हमारा है दोनों। So China, Vietnam and Philippines, Taiwan, Malaysia and Brunei all have competing, मलेशिया कह रहा है कुछ मेरा है, वियतनाम कह रहा है कुछ मेरा है, ताइवान कह रहा है कुछ मेरा है, इंडोनेशिया कह रहा है कुछ, मतलब सब लोग आपस में नोच रहे हैं उन सारी सारी रिसोर्सेज मिनरल्स को। और चाइना चूंकि सबसे स्ट्रांग है, पावरफुल कंट्री है, तो भाई चाइना ओवर पावर कर रहा है उनको। चाइना क्लेम ये करता है कि ये जो पोर्शन है, टेरिटरी है, ये नाइन डैश लाइन से डिफाइंड है, which stretches 100 miles of south and east most southerly province of Hainan. China ये कहता है। ये भी कहता है कि बीजिंग जो है, its right to area goes back to centuries when Paracel and Spratly Island chain were regarded integral part of Chinese nation in 1947. तो चाइना अब इतिहास गिनाने लगता है कि उन्नीस सौ सैंतालीस में ये हुआ था, उन्नीस सौ सैंतालीस में वो हुआ था, है ना। तो अपने मतलब की चीजें चाइना को याद रहती हैं। उसके बाद ये देखिए, it shows two island group falling entirely within its territory. Those claims are mirrored by Taiwan. Spat over Chinese claims. China has backed its offensive claim and island building. ये the US says it does not take sides in territorial dispute but has sent military. US का कोई लेना देना नहीं है, लेकिन अब भाई यूएस यूएस है, यूनाइटेड नेशंस है, तो वो इन कंट्रीज जो आसपास की कंट्रीज हैं, वियतनाम, फिलीपींस, इंडोनेशिया, इनको सपोर्ट करने के लिए वो भाई अपनी मिलिट्री नेवल बेस भेज रहा है। Operation to ensure key shipping area. तो आई समझ कि भाई क्यों इंपॉर्टेंट है ये वाला एरिया, कहां पर आता है, ये ये कंट्री आप देख लीजिएगा, ठीक है। रीजन क्या है वो अलग बात है, लेकिन मैप्स के लिए ये कहां पड़ता है, किस कंट्रीज के बीच में है, नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट, वो दिमाग में रखिएगा, ठीक है। ग्रेट रीफ बैरियर बहुत न्यूज में था क्योंकि ये वर्ल्ड का सबसे बड़ा ग्रेट रीफ बैरियर है, ऑस्ट्रेलिया में पाया जा रहा है, पापुआ न्यू गुइना के पास में है, ठीक है। ये Chinese official has said a political tension between Beijing and Australia were not behind a UNESCO uh, recommendation to place the Great Barrier Reef on its endangered list. ठीक, चाइना कह रहा है क्यों भाई उसको एंडेंजर्ड लिस्ट में कर रहे हो, हम देखभाल कर लेंगे उसकी। ऑस्ट्रेलिया कह रहा है कि अजीब हाल है, ठीक। The Great Barrier Reef is world's largest coral reef composed of 2900 individuals and 900 islands, ठीक है। और ये बहुत बड़ा है, लगभग 2300 किलोमीटर की रेंज में ये फैला हुआ है। ये देखिए, ये है पैचेस रीफ, बैरियर रीफ, ये बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं ये reefs, oceanic reefs, continental reefs क्यों इंपॉर्टेंट होते हैं ये देखिए। वर्ल्ड्स हेरिटेज लिस्ट में पहले ही ये आ चुका है 1981 में, and most extensive spectacular coral reef system. अच्छा, कोरल्स क्या होते हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसमें आप अपने मेंस के लिए आंसर लिख सकते हो। इसके मेडिकल यूज है, फिशरीज में हेल्प करता है ताकि और स्पीशीज को ग्रो करे। कोरल रीफ जो है सबसे डाइवर्स और वैल्यूएबल इकोसिस्टम है हमारे अर्थ में। हमारे इंडिया में भी इसको कंजर्व करने की बात हो रही है, अंडमान निकोबार आइलैंड्स के पास में, ठीक है।
This biodiversity is considered key finding in medicine twenty first century. कहा जा रहा है कि कोरल रीफ में जो एनिमल और प्लांट हैं उनसे possible cancer, arthritis, human bacterial infection, virus, other disease cure हो सकते हैं। क्या बात है। Fisheries, healthy coral reef support commercial and subsistence fisheries as well as jobs business through tourism and creation. तो ये भी एक बहुत बड़ा सेगमेंट नजर आ रहा है। ये है कोरल रीफ। ठीक, इसी से संबंधित ये प्रश्न है। ये प्रश्न क्या कह रहा है? Consider the following statement. Most of the world's coral reef are in tropical waters. More than one third of the world's coral reef are located in the territorial area of Australia, Indonesia and Philippines. Coral reefs host far more number of animal phyla and those hosted by tropical rainforest. 1, 2, 3 तीनों ही इसका सही आंसर 2000। तो कोरल रीफ से कैसे सवाल बने हैं ये देखिए आप, ठीक है। <clears throat> Black sea mapping, Ukraine Russia के वॉर में सबसे इंपॉर्टेंट जो स्ट्रेटेजिक लोकेशन आई है वो है Black Sea. Black Sea, Romania, Bulgaria, Turkey, Ukraine, Russia, Georgia, आपके आंखों में छप जाना चाहिए ब्लैक सी किस तरीके का है, कहां पड़ता है, ठीक है। Russia accused Britain of spreading lies over a warship confrontation in the Black Sea. Russia ने ब्रिटेन को पहले ही एक्यूज किया है, आरोप लगाया है कि आप ब्लैक सी के जरिए यूक्रेन पहुंचा रहे हैं, क्या सपोर्ट पहुंचा रहे हैं। रशिया जो है पहले ही क्रीमिया को अनेक्स कर लिया है 2014 में, and that was not recognized by most of the countries. Russia has frequently responded at NATO warship visits Crimea. ठीक है, नेटो मेंबर टर्की, कौन कौन है नेटो के मेंबर? ब्लैक सी क्यों है? ब्लैक सी ये मार्जिनल सी है, Atlantic Ocean lying between Europe and Asia. तो ये देखिए यूरोप और एशिया के बीच में ये आते हैं, और साउथ ऑफ ईस्टर्न प्लेन, आपको लोकेशन देखनी है इसकी, मेडिटेरेनियन के पास है, सी ऑफ मरमरा भी है यहाँ पर, सी ऑफ एजोव भी है, तो ये आपको एरिया थोड़ा सा देखना पड़ेगा। अच्छा ये देखिए यहाँ पे भी हम ये पॉइंट वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आ, ये पॉइंट नोट करके रखिएगा। Balkans, south of the East European plain in the eastern, West Caucasus, North Anatolia, Western Asia. It is supplied major rivers, principally the Danube, Dnieper and Don. Three D's किसको कहते हैं, ठीक है। The watershed of many countries drain into the six that shares coast. Black Sea is bordered by Bulgaria, इतना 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 इतना, है ना। आ सकता है मैच द फॉलोइंग में आप लोगों के लिए, ठीक।
येलोस्टोन नेशनल पार्क, यूएस में पहली दफ़ा येलोस्टोन नेशनल पार्क की स्थापना हुई है और कहा यह जा रहा है कि it lost quarter of its annual snowfall. ये एक नई तकनीक है ताकि यूएस में इसको इंस्टॉल किया गया है। Yellowstone National Park is an Armenian national park located in the western United States, largely in the northwest corner of Wyoming and extending to the Montana. तो व्योमिंग और मोंटाना के बीच में इसको ये पॉइंट एरिया है, इसको यूएस में स्टैब्लिश किया गया है। ये इस तरीके का जो फॉरेस्ट है वो इंडिया यूएस में तो पहली बार है ही और वर्ल्ड में भी पहली दफ़ा ये स्टैब्लिश हुआ है। बहुत ज़्यादा खास नहीं है, लेकिन ये आपको ये बताना है कि हाँ यूएस के कौन से कंट्री के बीच में पड़ता है। हमारा चौबीसवां पॉइंट क्या है? सरदार सरोवर नर्मदा प्रोजेक्ट। कहाँ है भाई सरदार सरोवर नर्मदा प्रोजेक्ट? ये एक इरिगेशन वाटर है। समर में पहली बार ऐसा हुआ है कि एक, एक ऐसा डैम है जो कि कई सारे ऐसे स्टेट्स को इलेक्ट्रिसिटी मौजूद करा रहा है। अब कौन कौन से स्टेट है ये देखिए। Sir Narmada dam is a terminal dam built on Narmada river in Kevadia in Gujarat, Narmada district. तो गुजरात में नर्मदा डिस्ट्रिक्ट है, ठीक है। इस नर्मदा डिस्ट्रिक्ट, यहाँ पे ये नर्मदा मेन कैनाल है, नर्मदा डिस्ट्रिक्ट में केवाड़िया जगह है, वहां पे ये बना हुआ है। Four Indian states Gujarat, Madhya Pradesh, Maharashtra, Rajasthan receives water and electricity supply from the dam. Call the lifeline of Gujarat is usually have no water of irrigation during summer. तो गर्मी के टाइम पे इरिगेशन के लिए कोई पानी पूनी रहता नहीं है। लाइफलाइन है गुजरात की, ये आप who is the what is the lifeline of Gujarat? Sardar Sarovar dam आप कह सकते हैं, ठीक है। इमेज में दिख गया कहां पे है, मध्य प्रदेश बॉर्डर है, महाराष्ट्र है, इन सबको राजस्थान है, करता है। हमारी आखिरी न्यूज आज की है माउंट निरंगोंगो। किधर है भाई माउंट निरंगोंगो? अफ्रीका में युगांडा, रवांडा, बुरुंडी, बुकावा, उसके बीच में रवांडा और युगांडा के पास में ही माउंट निरेंगागोंगो। अब क्या है भाई इसका? Thousands have fled, volcanic eruption हुआ है यहाँ पे, वॉल्केनिक इरप्शन हुआ है, इस वजह से ये गोमा सिटी के अंदर आता है, गोमा सिटी के अंदर आता है, ठीक, इस वजह से ये थोड़ा सा न्यूज में था। These were some volcanic news, Mount versus Taal and La Soufriere. Mount Nyiragongo क्या है भाई? ये जो है mount associated with Albertine rift, ये थोड़ा सा देख लीजिएगा आप लोग, इंपॉर्टेंट रहेगा। और the main crater is about two kilometre away, contains the lava, ठीक है। सो बैक टू बैक हमने 25 प्लेसेस इन न्यूज़ को कवर किया है हमने, और uh, ये इंपॉर्टेंट है। कुछ कुछ एरियाज हैं जो कि आप इग्नोर भी कर सकते हैं, लेकिन कुछ पॉइंट्स जो मैंने मेंशन किए हैं एस्ट्रिक स्टार में टिक किए हैं, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो हम लोग मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, जिसमें हम अगले 25 most important places in news के बारे में जिक्र करेंगे।
कोई आपको अगर फीडबैक हो, कोई डाउट हो, कोई सजेशन हो, ओपिनियन हो, व्यूज आप कमेंट के जरिए जरूर बताइए, है ना। और किसी और टाइप की हेल्प भी चाहिए Prelims के एग्जामिनेशन में, वो भी आप कमेंट करके बताइए, उस तरह की वीडियो हम आपके सामने रखेंगे, पब्लिश करेंगे, ठीक है। अगर आप UPSC CSE की तैयारी कर रहे हैं तो ईपीएफओ का महापैक जरूर एनरोल करेंगे। इसके लिए आपको कोड क्या यूज करना है, जय हिंद, J A I H I N D, और ईपीएफओ का महापैक आप ले सकते हैं, जहां पे ईपीएफओ, एपीएफसी, ईओ, एओ के बैचेस आप मिल जाएंगी, तैयारी आप कर सकते हैं। काफ़ी अच्छे वैकेंसीज आई हुई हैं, 400 से ऊपर वैकेंसीज हैं, सो आप एनरोल कर सकते हैं इसमें, ठीक है। बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का। हम लोग मिलते हैं अपने अगले वीडियो में पार्ट 2 में प्लेसेस इन न्यूज़ के। जय हिंद, नमस्कार।